सत श्री अकाल, कैसे हैं आप सभी? आप सभी का welcome है Poonam Kaur Recipes में। तो फ्रेंड्स, देर ना करते हुए चलिए हम अपनी आज की रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं।
तो फ्रेंड्स, आज की रेसिपी को बनाने के लिए यहाँ पे मैंने पाँच से छः पापड़ ले लिए हैं। आप अपनी मर्ज़ी से जो भी पापड़ आप घर में खाते हो या जो भी आपको पसंद हो, इस रेसिपी में आप उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो सबसे पहला काम जो हमें करना है वो हमें पापड़ को सेक लेना है। तो आप तवे को बिल्कुल अच्छा गर्म कीजिए। पापड़ सेकने के लिए जो तवा है वो बिल्कुल अच्छी तरह से गर्म होना चाहिए। उसके बाद इस तरह से अलटते पलटते हुए, प्रेस करते हुए हमें पापड़ को सेकना है। इस पर ऑयल बिल्कुल भी नहीं लगाना। ये देखिए, इस तरह से जब आप पापड़ सेकेंगे तो बहुत जल्दी सिक भी जाते हैं चारों तरफ से और काफ़ी अच्छे क्रंची रहते हैं। तो ये देखिए, हमने पाँच से छः पापड़, जितने भी पापड़ लिए थे सभी को सेक कर रेडी कर लिया है। इसे अब हम साइड में रख लेते हैं। इसके साथ ही हम एक और काम करेंगे। यहाँ पे मैंने एक कप के करीब दही ली है। ये जो दही है खट्टी मैंने इस्तेमाल नहीं की है। अगर आप खट्टी थोड़ी पापड़ की सब्ज़ी पसंद करते हैं तो खट्टी वाली दही का यूज़ कर सकते हैं, बट यहाँ पे मैंने बिल्कुल फ्रेश दही ली है और उसे हम इस तरह से फेंट कर तैयार कर लेंगे। ये बहुत ज़रूरी है दही को फेंट कर तैयार करना। तो अब मैं इसे साइड में रख लेती हूँ। अब चलिए हम अपनी आज की रेसिपी को शुरू करते हैं। तो इसे बनाने के लिए कढ़ाई में मैंने तीन से चार बड़े चम्मच के करीब तेल गर्म होने के लिए रख दिया है। जैसे ही हमारा तेल गर्म हो जाएगा हम इसमें डालेंगे आधा छोटा चम्मच जीरा और जीरा को अच्छी तरह से भुनेंगे। आप यहाँ पे चाहें तो हींग का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके बाद हम इसमें डालेंगे एक से दो हरी मिर्च तीखेपन के लिए। इससे जो हरी मिर्च है थोड़ी सी करारी भी हो जाएगी। अब मैंने इसमें डाल दिया अदरक और लहसुन की पेस्ट का एक बड़ा चम्मच और इस तरह से इसे मिक्स कर लेते हैं। अदरक और लहसुन को आप चाहें तो कद्दूकस करके भी डाल सकते हैं। मैंने यहाँ पर पेस्ट का इस्तेमाल किया है। आप गैस का फ्लेम बिल्कुल लो कर देंगे। यहाँ पे आपको ध्यान देना है, लो फ्लेम पर हम इसमें डालेंगे एक तिहाई छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, एक बड़ा चम्मच धनिया पाउडर, एक छोटा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर। ये तीन बेसिक चीज़ें हमें इसमें डालनी हैं और जैसे ही आप ये सूखे मसाले इसमें डालें इसे कंटिन्यू मिला लें। सूखे मसाले जलने बिल्कुल भी नहीं चाहिए, आपको इस बात का ध्यान देना है। जैसे ही हल्के से सूखे मसाले भुन जाएं, करीब दस से बीस सेकेंड्स के लिए, ज़्यादा नहीं, हम जल्दी से इसमें दही डाल देंगे जो हमने फेंट कर तैयार करके रखी थी। और दही डालते वक्त भी गैस का फ्लेम बिल्कुल लो होना चाहिए और जैसे ही आप दही डालेंगे आप इसे कंटिन्यू मिलाइए। कम से कम एक से डेढ़ मिनट के लिए आपको इसे मिलाना है, आपको अपने हाथ को रोकना नहीं है। अगर आप इस स्टेज पर दही को नहीं मिलाएंगे तो हमारी दही फट कर ख़राब हो जाएगी और हमारी सब्ज़ी में स्वाद बिल्कुल भी नहीं आएगा। तो आप अच्छी तरह से इसे भूनते रहिए। देखिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप है।
जो मारवाड़ी लोग होते हैं और जो राजस्थानी लोग होते हैं स्पेशली वहाँ पे बहुत सारी चीज़ें अवेलेबल नहीं हो पाती डिस्टेंस की वजह से, तो वो बेसन से, पापड़ से बहुत सारी वैरायटीज़ की सब्ज़ी बना लेते हैं। वो झटपट बन भी जाती हैं घर की कुछ चीज़ों से और उनका स्वाद भी अच्छा होता है। तो इस तरह से हमने आज इनकी स्पेशल एक रेसिपी बनाई है। अब ये देखिए एक मिनट हो चुका, मैंने दही को अच्छी तरह से भून लिया है। दूसरी ओर ये पापड़ जो मैंने सेक कर रखे थे उसे हम इस तरह से तोड़ लेंगे। थोड़े छोटे छोटे टुकड़ों में आप तोड़कर तैयार कर लीजिए। तो ये देखिए ये सारे पापड़ रेडी हो चुके हैं अब। और दूसरी ओर एक से दो मिनट तक मैंने इसको ग्रेवी को भी अच्छी तरह से भून लिया था। ये देखिए ऊपर तेल आ चुका है, बहुत अच्छी तरह से ये मसाला हमारा भुना जा चुका है। अब हम इसमें पानी ऐड करेंगे, पर पानी ऐड करने से पहले कुछ और सूखे मसाले इसमें बाकी हैं। हमने तीन चीज़ें तो स्टार्टिंग में डाल दी थी, पर अभी बारी है नमक की। तो नमक आप थोड़ा कम डालिएगा क्योंकि पापड़ में भी नमक होता है, दही भी थोड़ी खटास वाली ही होती है। और एक छोटा चम्मच मैंने इसमें गरम मसाला डाल दिया। साथ ही मैं इसके साथ डालूँगी एक कप पानी। आप इसमें पानी डाल दें। अब हम वेट करेंगे इसमें एक बॉयल आने का। एक बॉयल आना इसमें बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। बॉयल आने के बाद आप इसे दो मिनट तक पकाइएगा। जब ये अच्छी तरह से कुक होने लगेगी, गाढ़ी सी होने लगेगी, फिर आप इस ग्रेवी को थोड़ा सा चख लीजिएगा। अगर आपको कोई चीज़ कम या ज़्यादा लगे तो मैनेज कर लीजिए। उसके बाद हम इसमें लास्ट में पापड़ ऐड करेंगे। तो आपने देखा बहुत ही झटपट से बनने वाली सब्जी है, बड़े ही आसान चीज़ों के साथ, बट इसका फ्लेवर सभी को पसंद आता है। आप लोगों के साथ मैंने एक रेसिपी शेयर की थी Pitod ki sabji, वो सभी को बहुत पसंद आई थी। आप सभी ने डिमांड की थी कि मैम एक और मारवाड़ी रेसिपी हमारे साथ शेयर कीजिए, इसलिए आज मैं आपके साथ ये रेसिपी शेयर कर रही हूँ। आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा और आपको किस तरह की रेसिपीज़ चाहिए मुझे कमेंट्स में भी ज़रूर लिखकर बताइएगा। मैं पूरी कोशिश करूँगी वैसी रेसिपीज़ आपके साथ शेयर करने की। अब इस तरह से पापड़ को डालने के बाद हम इसमें ज़्यादा देर कुक नहीं करेंगे, बस दो मिनट कुक करके गैस का फ्लेम बंद कर देंगे। जो ग्रेवी है पापड़ उसको एब्सॉर्ब कर लेगा और काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट हो जाएगा। उसके बाद ये बिल्कुल गर्मा गर्म रेडी है सर्व करने के लिए। आप इसे गर्मा गर्म रोटी के साथ सर्व कीजिए, सभी को ये बहुत पसंद आएगी।
तो देखा आप सभी ने, इसे बनाना बहुत ही आसान है। आप इसे अपने घर पर एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे नीचे कमेंट्स में ज़रूर लिख के बताइएगा कि आपने ट्राई की रेसिपी तो आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा। अगर फ्रेंड्स आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को प्लीज़ लाइक कीजिए। वीडियो के पीछे बहुत मेहनत होती है। अगर वीडियो पसंद आए तो ज़रूर लाइक करें। अगर चैनल पे पहली बार आए हैं, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे रेड कलर में सब्सक्राइब लिखा हुआ है, वहाँ पर क्लिक करते ही बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि आपके पास मेरे हर लेटेस्ट वीडियो की अपडेट सबसे पहले आ सके। तो अब मैं आपके साथ मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ। तब तक के लिए बाय।